दोस्तों कैसे हैं प्लोग क्या हाल चाल है मेरा नाम है सुषील गुरुजी और आज हम एक सवाल को solve करने वाले हैं अगर आपको इसका इत्तर आता है तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं वीडियो को रोक के नहीं तो मैं तो इसका इत्तर बताने ही वाला हूँ तो यहाँ पर सवाल कुछ इस परकार है कि 5 x 10 की पावर माइनस 1 लिखा हुआ है यानि 5 गुरे 10 की घाते माइनस 1 फिर इसके बाद दिया हुआ है प्लस 7 गुरे 10 की घाते माइनस 2 यानि 7 x 10 की पावर माइनस 2 और तीसरा दिया हुआ है 2 x 10 की पावर माइनस 3 यानि कि दो गुरते 10 की घाते माइनस 3 और इसको solve करने के बाद क्या answer आएगा यही आप लोगों को बताना है अगर आप इस सवाल को जल से जल कर सकते हैं तो ये डियोरों किसका उत्तर comment जरूर मुझे करें तो आएए इसको solve करते हैं तो सवाल कुछ इस परकार है यहाँ कि हम देखते हैं कि यहाँ पर दिया हुए 5 इंटू 10 की पावर माइनस 1 अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं 10 की पावर माइनस 1 का मतलब ये होगा कि 5 गुरे 1 बटे 10 यानि कि किसी के उपर अगर माइनस में घात लगी है तो वो नीचे बटे में चला जाता है ठीक है तो इसको हम लेख सकते हैं 5 बटे 10 जब हम 10 का भाग इसमें देंगे 5 में तो ये कुछ आएगा 0.05 ठीक है अगला पत देख लेते हैं अगले पत में दिया हुआ है 7 इंटू 10 की पावर माइनस 2 ठीक है तो यहाँ 7 इंटू 10 की पावर माइनस 2 दिया हुआ है तो यहाँ पर जो दूसरा पत दिया हुआ था आप देख सकते हैं वो ये है कि 7 इंटू 10 की पावर माइनस 2 है ठीक है इसको आप कैसे लिख सकते हैं इसको आप लिख सकते हैं 7 into 1 upon 10 की power 2 यह भी आप ध्यान रखेगा कि जब घाते minus में हो यानि घात power minus में हो तो बटे में चली जाती है नीचे चली जाती है लेकिन तब वो जब नीचे जाती है तब वो plus में हो जाती है जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं तो यह कुछ हो जाएगा 7 बटे 100 भाग देने पर यहाँ पर आएगा दसमलो 0 7 ठीक है अगला पद हम यहाँ पर देख लेते हैं अगला पद है यहाँ पर 2 into 10 की power minus 3 तो ऐसा हिसमें भी करेंगे तो यहाँ पर कुछ हो जाएगा 2 बटे 1000 ठीक है 2 बटे 1000 कैसे हो जाएगा क्योंकि 10 की power 3 हो जाएगा और 10 की power 3 को हम 1000 ही लिखते हैं यानि कि 1000 भाग करने पर आएगा क्या आएगा 0.002 तो जितने भी पदों की जो जो आंसर आ रहे थे सब को हम जोड़ लेते हैं तो सबसे last वाला आ रहा है 0.002 होना चाहिए तभी आप add कर शकते हैं यानि कि जोड़ सकते हैं आपने दसमलो के बारे में पढ़ा ही होगा यह दूसरे पद का अंसर था 0.007 तीसरे पद का अंसर क्या था यानि सबसे जो पहला है उसका आया था 0.5 तो इसको जब आप add कर देंगा जो हो जाएगा 2, 7, 5 यह point और 0 तो इसका आएगा 0.12, 5, 7, 2 धन्यवाद और एक bonus और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि यहाँ पर जैसे एक संख्या दी हुई है 1 3 5 6 9 3 6 8 9 2 ठीक है यहाँ पर जो एक संख्या दी हुई है इसको अगर हम sort में करके और power में लिखना चाहते हूं तो कैसे लिखेंगे तो यह कुछ इस प्रकार हो जाएगा पहले एक के आगे कितनी संख्या हैं उसको हम count कर लेते हैं एक के आगे है एक, दो, तीन, चार, पांथ, पांथ, छे, साथ, आठ, नौ ठीक है नौ संख्या है तो यह कुछ इस प्रकार हो जाएगा 1.356, 9, 3, 6, 8, 9, 2 इन्टू, 10 की पावर कितना आएगा 9 10 की पावर 9 आएगा ठीक है, यहाँ पर यह थोड़ा चल नहीं रहा है पिन तो यहाँ पर आप समझ जाए 10 की पावर 9 आएगा यानि कि 9 क्यों आएगा क्योंकि एक क्या आगे 9 संख्याएं थी और यह जो है यह दसमलो लगा हुआ है आप इसे 0 मा समझ लिजेगा ठीक है तो लाश्ट में जो पद है इसको मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ वो है 10 की पावर 9 9 क्यों आ रहा है आप समझ गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, एक क्या आगे 9 संख्याएं लगी वे थी इसले नायन आया धन्यमाद इसके अलावा आपको कोई समस्या है उससे समझ दे तो नीचे कॉमेंट करके